मंगलवार को पांचपावली थाना क्षेत्र में परिसर के कुख्यात अपराधी को मौत के घाट उतार दिया गया। दरअसल पुरानी दुश्मनी के चलते विवाद होने पर आरोपी लोकेश उर्फ लकी अशोक गुप्ता ने शंकर को तलवार पर पातक शास्त्र से हमला कर दिया। इस मामले में लिप्त चार आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
पुरानी दुश्मनी के चलते विवाद होने पर आपराधिक प्रवृत्ति के शंकर कोतुलवार पर पाँच लोगों ने घातक शस्त्र से हमला कर उसे मौत के घाट उतार दिया। पांचपावली थाने में करीब इसके खिलाफ 22 आपराधिक मामले दर्ज होने की जानकारी है। बताया जाता है कि मृतक शहर के गैंगस्टर दिवाकर कोतुलवार का करीबी रिश्तेदार है। पांचपावली पुलिस ने हत्या के आरोपी लोकेश उर्फ लकी अशोक गुप्ता को गिरफ्तार कर लिया है। घटना के समय लकी के पिता अशोक लक्ष्य बावरिया, मयूर सहित अन्य घटनास्थल पर मौजूद होने की जानकारी है। बताया जाता है कि इस मामले में चार आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है, जबकि पांचवा आरोपी मिहिर राहटे फरार बताया जा रहा है।
काल जो गुन्हा घडलेला आहे त्यामध्ये प्रमुख आरोपी आहे लोकेश अशोक गुप्ता व एकवीस वर्षे. हा मुलगा यातील जो मयत आहे शंकर राजू कोथिलवार वय एकोणचाळीस वर्षे राहणार भिलगाव. हा रेकॉर्डेड आरोपी आहे. त्याच्यावर एकूण बावीस शरीराविरुद्ध आणि इतर गुन्हे आहे. तो त्या परिसरामध्ये त्याची आई राहत असल्याने त्याच्या आईकडे येऊन मग त्या आजूबाजूच्या लोकांना त्रास देणे शिवीगाळ करणे अशा स्वरूपाचा कृत्य करत असायचा. यातील जो आरोपी आहे मग लोकेश अशोक गुप्ता यालासुद्धा त्यांनी यापूर्वी तीन चारदा शिवीगाळ करून मारहाण केलेली होती. त्याचाच राग मनात ठेवून लोकेश गुप्ता त्याचे वडील अशोक शिवशंकर गुप्ता आणि लोकेशचे मित्र मिहीर शेखर हाटे पियुष दिनेश इंगोले आणि लक्ष आनंद बावरिया अशा पाचही जणांनी मिळून शंकर कोथुलवार याला चाकूने मारले आणि त्याची हत्या केलेली आहे. या पाच आरोपीपैकी आम्ही चार आरोपींना तात्काळ अटक केलेली आहे.
मंगलवार की शाम करीब छह बजे के करीब लोकेश घर के पास बिली शॉप मैदान लश्करी बाग में पतंग उड़ा रहा था। इसी दौरान दारू पीकर शंकर वहाँ पहुँचा और उसने लकी से कुछ पैसे मांगे और मैदान में पतंग उड़ाने के लिए मना किया। इस पर दोनों के बीच गाली गलौज शुरू हो गई और देखते ही देखते लकी ने अपने चारों दोस्तों को बुला लिया और उन्होंने एकाएक शंकर के पेट, गर्दन व सीने में चाकू घोंप दिया। नशे की हालत में होने से शंकर खुद का बचाव नहीं कर सका। लकी ने उस पर लगातार हमला कर उसे वहीं पर मौत के घाट उतार दिया। बताया जाता है कि सूचना मिलते ही वरिष्ठ थानेदार अपने सहयोगियों के साथ मौके पर पहुँचे और उन्होंने शंकर को पहले निजी अस्पताल में भिजवाया, जहाँ से उसे मेयो अस्पताल रवाना किया गया। दबे ओठ परिसर में ये भी चर्चा है कि शंकर की इन हरकतों से बस्ती के लोग भी काफी परेशान थे। आपराधिक छवि होने के कारण कोई भी उसके खिलाफ कुछ भी नहीं बोल पाता था। लकी से भी कई बार उसकी अनबन हो चुकी थी। मृतक शंकर पर पुलिस ने एमपीडीए तड़ीपार की कार्रवाई भी की है। नवंबर महीने में भी पुलिस ने शंकर पर धारा 110 की कार्रवाई की थी। INBCN News के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।